कि वही मनुष्य है कि जो मनुष्य के लिए मरे यही पशुप्रवुरुत्ती है कि आप आप अही चरे वही मनुष्य है कि जो मनुष्य के लिए मरे कि मनसा सततम स्मरणियम वचसा सततम वदनियम लोकहितम ममकरणियम कि यह भील tu ac ग्तर के ई लिट्टिनायमर प्रेट भी इनरे डिर्टर अर्प्ट और ले एल्ए के लिट्ट टन दो रेस्ट कर प्रेट दो एलिति Palmितल Mr. Ashok Mittal, President of Rotary Club of Delhi North Mr. Sharaj Chain, Past District Governor of Rotary International Mr. Deepak Gupta, Past President, Convener of Rotary International Dr. Sunil Mittal, Mr. Raj Gopal Rangwalji All guests, dignitaries and dear friends सबसे पहले मैं आपको बहुत-बहुत पधाई दूँगा कि विशेश रुप से mental health ये COVID के बाद एक बहुत बड़ी समस्या त्यार हुई है और मैं ये मानता हूँ कि इसके कारण काफी लोगों का जीवन भी disturb हुआ है और Rotary Club के बारे में ये एक विशेश्ता है कि social consciousness, social responsibility and social sensitiveness is the most important character of the Rotarians मैं एक बात कहता हूँ कि इन्होंने भी कविता सुनाई है बहुत अच्छी कविता है कि वही मनुष्य है कि जो मनुष्य के लिए मरे यही पशुप्रवुरुत्ती है कि आप आप अही चरे वही मनुष्य है कि जो मनुष्य के लिए मरे और इसलिए मैं भी अक्सर एक संस्कृत कविता को याद रखता हूँ कि मनसा सततम स्मरनियम वचसा सततम वदनियम लोकहितम ममकरनियम समाज के जो शोशित है, पिडित है, दलित है, साई है उनके प्रति सब्वेदन शिलता रखकर उनके जीवन को सुसय करने की कोशिश करना ये सामाजिक दाइत्व के रूप में हम सब की बहुत बड़ी जिम्मेदारी है अभी भुतान के जो प्रधान मंत्री थे उन्होंने हैपी हुमन, दोमेस्टिक हैपी हुमन इंडेक्स इसकी बात की है युनों में भी इसकी चर्चा हुई है और आज हम समाज में सस्टेनेबल डिवलोप्मेंट करने के साथ यह जो domestic happy human index है वो कैसे आसिल कर सकते है this is one of the important challenge for the society और इसमें एक बात जरूरी है कि ऐसी बहुत सी समस्या है जिसके लिए हम लोग अगर चाहते तो बहुत कुछ काम कर सकते है और यही बात है कि आज रोटरी क्लब ने, देली नौर्थ रोटरी क्लब ने mental health के issue को एक प्रकार से ऐसे असाहिया लोगों को मदद करने के लिए इस center की शुरुवात की है मैं सबसे पहले आपको ये भी अनुरूत करूंगा कि positivity and self confidence is very important in the life of everybody और इसमें इसका संबन्द वेक्तियों को पर जो संसकार होते हैं उनके साथ होता है और संसकार जो मिलते हैं वो शिक्षा से भी मिलते हैं परिवार से भी मिलते हैं गुरुवर्यों से भी मिलते हैं कभी-कभी समाज से भी मिलते हैं और हम लोग एक तरफ ज्यान विज्यान और तंतर विज्यान के आधार पर बहुत आगे निकल रहे हैं ये बाद सही है कि innovation, entrepreneurship, science, technology, research, skill and successful practices we name it as knowledge and conversion of knowledge into wealth is the future and the second important philosophy which always I am trying to convince the people that no person is waste and no material is waste it is depending upon the appropriate vision of the readership and appropriate technology that you can convert waste into wealth अब दिल्ली के रिंग रोड का हम काम कर रहें तो आपकी गाजीपूर के टिकडी का 20,00,10,00 कचरा हमने रोड में डाल दिया तो सच्च वाहरत अज्यान पुरा तो कचरे का भी उपयोग है सवाल यही आता है कि उसके लिए किस प्रकार से हम प्रयास कर रहे हैं हमारी जो विशेश रुप से हमारी विज्ञान तंतर विज्ञान में तो आगे जाना ही है क्योंकि आत्मनिर्भर भारत सुपर एकोनोमिक पावर हमें बनना है और प्रदानमंत्र जी का भी सपना है फाइव ट्रिलियन डॉलर की एकोनोमी बनना पर यह सब करते समय जो मुल्यादिष्टित जीवन पद्धती है और परिवार पद्धती है और यह जो फ्रस्टेशन है निराशा है डिप्रिशन है जिसके कारण मेंटल हेल्थ के प्रॉब्लेम हो रहे हैं इनका संबंध साइकोलोजिकली भी थोड़े हमारे परिवार पद्धती और समस्कारों से भी है हमारा जो टेम्परामेंट है हमारा व्यक्तित वह जिन समस्कारों पर आधारित खड़ा होगा उसका परिणाम भी जीवन में काफी बड़ा होता है और इसलिए आप साइंस का उपयोग करके मेंटल हेल्थ के लिए मदब तो कर रहे हैं पर उनका कॉंसिलिंग करके उनका मेंटल करेज, पॉजिटिविटी और सेल्फ कॉंफिडेंस को भी कॉंसिलिंग के साथ बढ़ाना होगा आजकल योग विद्ञान, आयुर्वेद, इसमें भी काफी प्रगती हुई है मेंटल स्ट्रेश को दूर करने के लिए लोग अलगलग प्रकार के अनेक उपायोजना करते हैं उसमें से एलोपेथी मोड में उसके उपायोजना है पर उसके साथ साथ जो हमारी विरासत, इतियास और सुश्कृति से हमें जो बाते मिली हुए उसमें भी बहुत बड़ी शक्ती है मैं रोज देड़ घंटा प्रणायम करता हूँ और मेरा स्वास्ते कुछ ठीक नहीं था पर जब से मैं प्रणायम करने लगा और थोड़ा एक्सासेज करता हूँ मैं बहुत ही ज़्यादा फीट हूँ और इसलिए मैं यह मानता हूँ कि ज़्यादा काम अगर करना है तो हमें निश्चित रूप से हमारे पास जो परंपरागत शास्त्र और विज्यान है मैं योगों को विज्यान मानता हूँ और इसके साथ साथ भी उसके भी फाइदे है मैं एक ही बात आपको कहूँगा कि अलोपेथिक उपचार जो मेंटल हेल्ट के वो सेंटर खुल के तो जरूर करिए पर उसके साथ उसके कौंसिलिंग में निश्चित रुप से हम बाकी भी बातों के साथ उसके माइंड सेट अप को कैसे बदल सकते हैं ये भी कोशिश करने के लिए कौंसिलिंग करें और ये भी उतना ही इंपोर्टन्ट है क्योंकि कोवीड के बाद इसके काफी साइड इफेक्स आये है पर फिर भी आप लोगों को मैं इसलिए धन्यवाद दूँगा कि सोशल कॉंशनेस, सोशल रिस्पांट्फियों, सोशल अविर्नेस कि वही मनुष्य है कि जो मनुष्य के लिए मरे कि मनसा सततम स्मरणियम, वचसा सततम वदनियम, लोकहितम ममकरणियम समाज के जो शोशित है, पिडित है, दलित है, साइय है उनके प्रति सब्वेदन शिलता रखकर उनके जीवन को सुसय करने की कोशिश करना ये सामाजिक दाइक्व के रूप झाय हम झाय हम झाय है